नमस्कार, आज का हमारा टॉपिक है प्रेगनेंसी में इचिंग होना या इचिंग इन प्रेगनेंसी। क्या ये नॉर्मल है? क्या ये होना चाहिए? क्या ये नहीं होना चाहिए? वेल, नॉर्मली प्रेगनेंसी में एक वाइट डिस्चार्ज होता ही होता है, बट इस डिस्चार्ज में कोई भी इचिंग नहीं होती है, कोई सोरनेस नहीं होती है। अगर आपको इचिंग होने लग रही है तो ये एक इन्फेक्शन का साइन है। ये दो तरीके का इन्फेक्शन हो सकता है, या तो यीस्ट या फंगल इन्फेक्शन, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा खुजली होगी और एक कर्डी वाइट डिस्चार्ज भी निकल सकता है। ये आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें तो आपको एक लगाने की क्रीम या अंदर रखने की टैबलेट या सपोजिटरी देंगे। खाने वाली टैबलेट्स प्रेगनेंसी में नहीं दी जाती हैं। दूसरा इन्फेक्शन जो इचिंग करा सकता है वो है कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन या बैक्टीरियल वेजिनोसिस। इसमें आपको थोड़ी सी गंदी सी स्मेल भी आ सकती है। इस तरीके से आपके डॉक्टर आपको देख के इसको डायग्नोज कर सकते हैं और अगेन एक वेजाइनल सपोजिटरी या वेजाइनल टैबलेट के थ्रू इसका क्योर आसानी से किया जा सकता है। और भी कंडीशंस हैं जिसमें vaginal itching हो सकती है, जैसे कि बहुत ज़्यादा वेजाइना का ड्राई होना या वेजाइना का बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाना किसी प्रोडक्ट के लिए। अगर आप कोई नया केमिकल, कोई नया साबुन, कोई नया परफ्यूम यूज़ कर रहे हैं जो कि आपने वहाँ भी छिड़क दिया है तो वो भी इरिटेशन करा सकता है। याद रखें, वेजाइना को क्लीन करने के लिए आपको सिर्फ प्लेन हल्का गुनगुना पानी ही काफ़ी है। आपको किसी भी सोप, किसी भी डिटर्जेंट, कोई भी साबुन की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा कुछ और भी कंडीशंस हैं जिसमें कि इचिंग हो सकती है, जिसे हम कोलेस्टासिस ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं। इसमें हाथों में के तलवों में और पैरों के तलवों में भी इचिंग होती है। अगली कंडीशन जिसमें इचिंग हो सकती है उसे हम कोलेस्टासिस ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं। इसमें हाथों में या पैरों के तलवों में भी इचिंग होने लगती है। किसी किसी को पेट में भी बहुत ज़्यादा इचिंग होती है। ये भी एक मेडिकल कंडीशन है जिसको आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। आपका वो लिवर टेस्ट करा के कुछ दवाइयाँ देंगे इस कंडीशन को कंट्रोल में लाने के लिए। तो हमने इस वीडियो में ये पाया कि अगर vaginal itching हो रही है तो वो अंदर किसी प्रॉब्लम का संकेत है। आप अपने डॉक्टर से अपनी इस प्रॉब्लम को लेके ज़रूर कंसल्ट करें। वो आपको देख के बता पाएंगे कि क्या प्रॉब्लम है और उस हिसाब से इसका ट्रीटमेंट हो सकेगा। अगर आपको कोई भी सवाल है मन में तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.